Hello everyone, welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में हम क्लास सिक्स के मैथ के prashnawali 15 के क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिए, ताकि मैं जब भी कोई न्यू वीडियो अपलोड करूं तो सबसे पहले आपको उनका नोटिफिकेशन पहुंच सके। एंड वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। तो चलिए हम पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला है, स्केल और प्रकार का प्रयोग करते हुए 6.5 सेंटीमीटर लंबाई के एक रेखाखंड की रचना कीजिए। तो आपको एक रेखाखंड का रचना करना है, किसके द्वारा? स्केल और प्रकार की सहायता से। तो चलिए इसे हम बनाते हैं। तो देखिए हम यहाँ पे स्केल एंड प्रकार ले लिए हैं, प्रकार में पेंसिल लगा दिए हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, स्केल में जो है आपको 6.5 सेंटीमीटर यानी कि मापना है एंड उसके बाद आपको रेखा खींचना है। तो देखिए यहाँ जीरो है, यहाँ देखिए यहाँ पे जीरो है और यहाँ से हम लेंगे 6.5। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 6 आ रहा है और यहाँ से गिनिएगा छोटा छोटा लाइन जो है तो यहाँ पे आपको 5 आएगा, यानी कि 6.5 आपको यहाँ पे आ रहा है। तो हम यहाँ तक लेंगे 0 तक। इसको आपको क्या करना है, इतना यहाँ पे आया तो इसको हम सीधा लाइन हमें खींचना है। तो 6.5 मतलब ये वाले बिंदु पे, तो यहाँ से लेके हमें फिर इस बिंदु से और यहाँ पे एक बिंदु यहाँ पे, तो इन दोनों को हमें मिला देना है। तो चलिए हम इसे मिला देते हैं, यानी कि यहाँ पे आप देख रहे हैं ये बिंदु है एंड ये वाला बिंदु को मिला देना है। तो ये हमारा हो गया 6.5 सेंटीमीटर का रेखा। इसे हम माप भी लेते हैं ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। यहाँ देखिए, यहाँ से अगर हम लेंगे और यहाँ पे, यहाँ पे आप देख सकते हैं 6.5 यहाँ पे आ गया है। तो यहाँ पे आपको लिख देना है 6.5 सेंटीमीटर। तो इस रेखाखंड का जो है हम कुछ नाम भी दे देते हैं, इसका हम नाम दे देते हैं रेखाखंड ए बी। देखिए दूसरा क्वेश्चन है, रेखाखंड ए बी की रचना कीजिए तथा उसकी लंबाई को बिना मापे ए बी की लंबाई के बराबर एक दूसरे रेखाखंड की रचना कीजिए। इसमें आपको क्या करना है, ए बी रेखाखंड की रचना करना है। इसमें जो आपको लंबाई नहीं दिया गया, इसमें दिया गया था 6.5, इसमें कुछ भी नहीं दिया गया है। तो आप अपने मन से एक 6 पॉइंट यानी कि एक रेखाखंड की रचना कर दीजिएगा और वैसा ही सेम दूसरा रेखाखंड की रचना करना है। तो देखिए इसमें आपको लंबाई तो नहीं दी गई है रेखाखंड की, तो हम डायरेक्ट कर देते हैं। डायरेक्ट मान लीजिए हम यहाँ तक किए हैं, तो इसी के बराबर आपको एक रेखाखंड और खींचना है। तो चलिए इसी के बराबर एक रेखाखंड हम और खींच लेते हैं।
तो देखिए इसका नाम हम दे देते हैं ए बी और इसका नाम हम दे देते हैं, ये थोड़ा सा छोटा बड़ा हो गया, फिर से हम इसे कर लेते हैं। तो देखिए इसके बराबर ही आपको खींचना है। तो चलिए इसे हम बनाते हैं। मान लीजिए हम यहाँ से लिए हैं, तो अगर हल्का फुल्का छोटा बड़ा हो सकता है तो उसे आप सही कर लीजिएगा। तो इसका नाम भी हमें कुछ दे देते हैं, इसका नाम हम दे देते हैं ओ क्यू। तो ये बहुत ईजी था। तो चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री है, पी बिंदु एल रेखा के बाहर स्थित कोई बिंदु है। तो पी बिंदु जो है वो एल रेखा है, जैसे कि मैं आपको पहले रफ में बना के दिखाऊंगी तो आप लोगों को अच्छे से समझ में आएगा। इस बिंदु से गुजरती हुई एक लंब रेखा, लंब रेखा की रचना कीजिए। तो चलिए इसे हम बनाते हैं। तो देखिए पहले हम, हम इसे रफ में बताते हैं, जैसे कि एक रेखा है, उसका नाम क्या है, एल, और पी जो है वो एल के बाहर है। तो यहाँ पे हम दे देते हैं, यहाँ पे हो गया पी, तो पी एल के बाहर है। तो इसमें क्या कह रहा है कि यानी कि इन दो दोनों रेखा से गुजरती हुई एक लंब रेखा, यानी हमें एक लंब रेखा इस टाइप का रचना करना, बस आपको इसी टाइप का बनाना है। तो देखिए सबसे पहले हम एक रेखा खंड खींचते हैं, क्योंकि रेखा खंड का नाम तो दिया नहीं गया, तो हम किसी भी माप का एक रेखा खंड खींच लेते हैं। उसके बाद हम क्या करेंगे, ये है एल, यानी कि एल रेखा खंड है, इससे हम पी बिंदु यानी इसके बाहर हमें पी बिंदु डालना है। चलिए हम यहाँ पे डाल देते हैं पी बिंदु। तो यहाँ पे हो गया पी, और इन दोनों को क्या करेंगे, मिला देंगे। बस इसमें आपको इतना ही करना है, यहाँ से यहाँ तक आपको मिला देना है, बस हो गया ये। फोर नंबर में क्या कह रहा है, चार सेंटीमीटर लंबाई की रेखा के लंब समद्विभाजक की रचना कीजिए। तो आपको एक चार सेंटीमीटर का रेखा खींचना है और उसका लंब समद्विभाजक करना है। तो सबसे पहले हम चार यानी कि चार सेंटीमीटर का एक रेखा खंड खींचते हैं। तो ये कितना नंबर का है, ये फोर नंबर का है। तो यहाँ जीरो है, यहाँ देखिए यहाँ से लेंगे हम, ये जीरो यहाँ चार यहाँ पे आ रहा है। तो यहाँ से यहाँ तक हमें क्या करना है, एक रेखा खींचना है। उसके बाद इसका लंब समद्विभाजक करना है। तो लंब समद्विभाजक कैसे किया जाता है ये मैं आप लोगों को बता देती हूँ। देखिए आप लोगों को क्या करना है कि ये प्रकार जो है, ये कंपास, ये कंपास का नोक को यहाँ पे रखिएगा और इसका आधा से ज़्यादा भाग लेना। मान लीजिए इसका आधा यहाँ पे है, तो इससे क्या करना, थोड़ा ज़्यादा लेना है और थोड़ा ज़्यादा ऐसे लेके मान लीजिए हम इतना लिए, और आपको क्या करना है कि एक चाप ऐसे खींचना है, फिर एक चाप नीचे खींचना है। इतना आप समझ गए होंगे। फिर आपको इस पॉइंट से लेना है, फिर एक चाप इधर से खींचना है एंड एक इधर से। तो अब क्या कीजिएगा, ये दोनों को मिला दीजिएगा, ये आपका लंब समद्विभाजक हो जाएगा। तो चलिए हम इन दोनों को मिला देते हैं।
तो इन दोनों को मिला देना है बस, आपको बस इतना ही करना है। ये मैं लिख देती हूँ यहाँ पे चार सेंटीमीटर, यानी कि चार सेंटीमीटर का ये लंब समद्विभाजक हो गया। तो आई होप कि आपको इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुआ होगा। ये जो है फोर नंबर का है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, तीन सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त की रचना कीजिए। आपको एक वृत्त की रचना करना है जो इसका त्रिज्या कितना हो, तीन सेंटीमीटर हो। पहले मैं आप लोगों को वृत्त के बारे में थोड़ा समझा देती हूँ। जैसे देखिए, जैसे मान लीजिए कि यहाँ पे एक ये वृत्त है, तो उसकी त्रिज्या जो है ये वाला ये होना चाहिए आपको तीन सेंटीमीटर, और ये वाला पॉइंट जो इसको हम कहते हैं केंद्र, इसको क्या कहते हैं, केंद्र कहते हैं। अगर हम यहाँ से पूरे मिला देंगे तो ये पूरा बन जाएगा व्यास। ये सब आपको याद रखना है। तो चलिए हम इसके वृत्त खींचते हैं। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले हम क्या करेंगे, अपने स्केल से तीन सेंटीमीटर यानी कि तीन सेंटीमीटर मापेंगे। तीन देखिए यहाँ पे है, यहाँ पे तीन है, तो ये नोक को हम यहाँ पे रखेंगे और यहाँ पे जीरो है, तो यहाँ पर आया तीन, यानी कि तीन सेंटीमीटर यहाँ पे आएगा। अब हम आराम से त्रिज्या खींच लेंगे। तो यही माप से हमें क्या करना है, एक त्रिज्या खींचना है, त्रिज्या की रचना करना है। तो ये हो गया आपका तीन सेंटीमीटर का त्रिज्या, यानी कि तीन सेंटीमीटर त्रिज्या का वृत्त। तो यहाँ पे भी मैं लिख देती हूँ, ये इसका त्रिज्या हो गया। इसको हम मिला देते हैं, यानी कि केंद्र से इसे मिला देते हैं। तो ये हो गया तीन सेंटीमीटर त्रिज्या का वृत्त। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, ओ को केंद्र मानते हुए किसी बिंदु P से गुजरने वाले कितने वृत्तों की रचना कर सकते हैं। तो हमें एक वृत्त की रचना करना है जिसका केंद्र जो होगा वो होगा ओ। तो चलिए इसे हम बनाते हैं। तो प्रकार की सहायता से हम एक वृत्त की रचना करते हैं। तो देखिए यहाँ पे, यहाँ पे हम बनाते हैं एक वृत्त। ये आपको वृत्त एक बन गया और इसका केंद्र जो है वो है ओ, क्योंकि उसमें बताया गया है कि ओ को केंद्र मानकर। तो यहाँ पे केंद्र किसको कहते हैं, देखिए ये वाला पॉइंट जो है, इस पॉइंट को हम केंद्र कहते हैं। अगर आप इसको यहाँ से यहाँ मिला देंगे तो ये क्या बन जाएगा, इसे हम कहेंगे यहाँ से यहाँ आप मिला दिए तो ये हमारा कहलाएगा त्रिज्या। और अगर हम इसको यहाँ तक पूरा मिला देंगे तो ये क्या कहलाएगा, व्यास कहलाएगा। तो वो सब मैं आपको अभी नहीं जाना है, आपको जितना कहा जा रहा है आपको उतना ही बनाना है। तो ये हमारा ओ केंद्र हो गया। तो उसमें आपको एक पी बिंदु डालना है, जैसे कि यहाँ क्वेश्चन में कह रहा है ओ को केंद्र मानते हुए किसी बिंदु पी से गुजरने वाली, तो कोई भी पी बिंदु आप दे सकते हैं। चलिए हम यहाँ पे एक बिंदु पी दे देते हैं।
तो यहाँ पे दे दिए। तो उसमें पूछ रहा है कितने वृत्तों की रचना कर सकते हैं, तो इनमें से जो है हम एक ही बिंदु की रचना कर सकते हैं, क्योंकि अगर P से जो है एक ही वृत्त गुजर सकती है। तो ये कितना नंबर था, ये था सिक्स नंबर। तो चलिए अब हम सेवन नंबर को देखते हैं। सेवन नंबर में है 4.5 सेंटीमीटर लंबाई का एक रेखाखंड खींचिए तथा उसे समद्विभाजित कीजिए। तो आपको एक रेखाखंड खींचना है 4.5 सेंटीमीटर का। तो चलिए इसे हम बनाते हैं। तो सबसे पहले हम 4.5 सेंटीमीटर का एक रेखाखंड खींचते हैं। तो देखिए यहाँ पे, यहाँ से अगर हम लेंगे, ये ये जीरो है हमारा, और यहाँ एक दो तीन चार और चार और ये पाँच है। तो हमको क्या कर रहा है, 4.5 कर रहा है। तो यहाँ से छोटा छोटा आप देख रहे हैं लाइन जो है उनमें हम पाँच गिनेंगे, एक दो तीन चार पाँच यहाँ पे आ रहा है। तो मतलब कि हमको यहाँ से लेके यहाँ तक ये रेखाखंड खींचना है। चलिए इसे हम खींचते हैं, थोड़ा नीचे करके बनाते हैं क्योंकि हमें इसे समद्विभाजित भी करना है। तो यहाँ पे हम लेंगे फोर पॉइंट, यहाँ से लेके हमारा आएगा 4.5 यहाँ तक, ये 4.5 सेंटीमीटर का एक रेखाखंड हो गया। तो इसे अब हमें क्या करना है, समद्विभाजित करना है 4.5। तो इसे समद्विभाजित कैसे करेंगे, देखिए अगर आपको कोई भी रेखा को समद्विभाजित करने के लिए कहा जाए, जैसे कोई भी रेखा हो, तो आप क्या कीजिएगा, यानी कि ये रेखाखंड जो है इसका आधा से ज़्यादा भाग आपको लेना है। जैसे कि आप यहाँ से लेके आपको इतना नहीं लेना है, आपको क्या करना है, आधा से ज़्यादा, यहाँ तक मान लीजिए हम ले लेते हैं या यहाँ तक ले लेते हैं। तो यहाँ तक लेने के बाद आपको एक चाप खींचना है इस टाइप से, यहाँ पे एक चाप इस साइड खींचना है, एक चाप इस साइड खींचना है, फिर दूसरा खींचना है आपको यहाँ पे एक चाप इस साइड, फिर एक चाप इस साइड खींचेगा तो ये इसे काटेगा। देखिए इतना हो गया। अब हम क्या करेंगे, इन दोनों को मिला देंगे, ये दोनों चाप जो है इसे हम मिला देते हैं, मतलब यहाँ से यहाँ तक मिला देना है। तो इसे हम मिला दिए, तो ये क्या हो गया, ये हो गया 4.5 सेंटीमीटर का एक रेखा जिसे कि हम समद्विभाजित कर लिए हैं। तो I hope कि आपको ये समझ में अच्छे से आ गया होगा। तो चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर एट है, चांद की सहायता से पंचानबे डिग्री तथा 145 डिग्री का कोण बनाइए। हमें जो है चांद की सहायता से बनाना है, कितना डिग्री का, पैंतालीस सॉरी पंचानवे डिग्री और 145 डिग्री। ये बहुत ही ईजी है, चलिए हम बनाते हैं इसे। तो देखिए सबसे पहले हम एक रेखा खींचते हैं, किसी भी माप का हम खींच लेंगे क्योंकि इसमें जो है माप नहीं दिया गया है, तो किसी भी माप का हमें खींच लेना है। ये कितना नंबर का है, एट नंबर, आठ नंबर का, तो यहाँ पे हम आठ लिख देते हैं। तो देखिए तो अब हम चांद की सहायता से इसे मापेंगे। जैसे कि यहाँ देखिए, पहले आपको पंचानवे ढूंढना है कि पंचानवे किधर, पंचानवे डिग्री ही कह रहा था, पंचानवे और एक सौ पैंतालीस। तो इसमें हम ढूंढेंगे पंचानवे किधर है। देखिए यहाँ पे नब्बे है ये वाला, यहाँ पे नब्बे है और नब्बे और सौ के बीच में पंचानवे, मतलब कि पंचानवे आपको यहाँ पे आएगा। तो आप इस वाले पॉइंट को इस वाले पॉइंट पर रखिएगा और ये जो लाइन है, ये लाइन, ये लाइन को पूरा ढक लेना चाहिए, ये आपको ध्यान में रखना है। तो चलिए हम इसे कर लिए हैं, हो गया ये। अब पंचानवे देखिए कहाँ पे, यहाँ पे नब्बे पाँच पंचानवे, ये वाला पॉइंट, तो इसे हम मिला देंगे। और कितना कहा था, एक सौ पैंतालीस, तो एक सौ पैंतालीस कहाँ पे आएगा, देखिए एक सौ पैंतालीस आपको आ जाएगा, यहाँ एक सौ तीस है, यहाँ एक सौ चालीस, एक सौ पचास, एक सौ चालीस और एक सौ पचास के बीच में एक सौ पैंतालीस आएगा, तो मतलब कि यहाँ पे आएगा। अब आपको क्या करना है, इन दोनों को मिला देना है। चलिए हम इसे ही मिला लेते हैं इसी से। तो सबसे पहले हम इसे मिलाएंगे, ये हो गया पंचानवे डिग्री एंड ये वाला पॉइंट से यहाँ पे मिलाएंगे, तो ये हो गया एक सौ पैंतालीस। तो ये बन गया आपको एक सौ पैंतालीस डिग्री का कोण और ये बन गया ninety five degree. Question number nine है, प्रकार की सहायता से साठ डिग्री एवं नब्बे डिग्री का कोण बनाइए। अब आपको बनाना है इसमें प्रकार की सहायता से, जो कि हम यहाँ प्रकार लिए हुए उसके सहायता से बनाना है। तो चलिए इसे हम बनाते हैं। पहले कितना है, साठ डिग्री, तो पहले हम साठ डिग्री का बनाएंगे। सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक रेखा खंड खींचेंगे। सबसे पहले हम एक रेखा खींच लेते हैं। अभी हम बना रहे हैं साठ डिग्री का एंगल। तो साठ डिग्री का एंगल बनाने के लिए आपको सबसे पहले एक रेखा खींचना है। उसके बाद आपको क्या करना है, ये प्रकार जो है इसको आपको ये वाले पॉइंट पर रखना है और यहाँ से एक चाप खींचना है। तो इस टाइप से आपको एक चाप खींच लेना है। उसके बाद आपको क्या करना है कि ये वाला यानी कि नोक जो है ये इस बिंदु पर रखना है और यहाँ से इसे काट देना है। इतना आप समझ गए होंगे। ये हम साठ का बना रहे हैं और इसको इससे मिला देना है। तो चलिए मिला देते हैं इसे। अगर आप लोगों को इनमें से कोई भी क्वेश्चन समझ में नहीं आए तो कमेंट में कहिएगा, मैं आप लोगों को दोबारा से बताऊंगी। तो देखिए इसे हम मिला देंगे तो ये हमारा बन गया सिक्सटी डिग्री। अब कितना का था, अब कह रहा था नाइन्टी डिग्री, देख लेते हैं एक बार। हाँ नाइन्टी डिग्री है। तो चलिए इसे हम नाइन्टी डिग्री का बनाते हैं, यानी कि नब्बे डिग्री का बनाते हैं। इसके लिए भी हमें वही करना है। सबसे पहले हम एक रेखा खींचते हैं। अब वैसे ही हमें करना है, जैसे हम साठ का बनाए हैं पहले हमें वैसा ही करना है। देखिए तो सबसे पहले हम यहाँ पे रखेंगे नोक को और इस टाइप से एक चाप खींच लेंगे। तो इतना आप समझ गए होंगे। अब देखिए क्या करना है, अब आप लोगों को क्या करना है कि यहाँ पे रखना है, यहाँ पे रख के एक चाप ऐसे काटना है। दूसरा काम क्या करना है, फिर यहाँ पे रखना है, फिर इस टाइप से करना है और इसे एक बार और कर देना है इधर से। उसके बाद आपको देखिए आप यहाँ पर रखे थे, अब आप इस बिंदु पे रखिएगा। सॉरी यहाँ पे थोड़ा, अब देखिए ये वाला कट गया और इसे हम थोड़ा मिला देते हैं। तो देखिए ये हमारा बन गया नाइन्टी डिग्री। अब हम स्केल की सहायता से इसे मिला देंगे, मतलब कि ये पॉइंट को ये पॉइंट से मिलाना है। तो ये आपका बन गया है नाइन्टी डिग्री, नब्बे डिग्री का कोण ये आपका बन गया है। तो चलिए हम इसे चांद की सहायता से माप के देख लेते हैं। तो देखिए इसको आप मापने सीख लीजिए, मापना कैसे है आपको। जैसे आपको क्या है, इस वाले बिंदु पे ये वाला पॉइंट रखना है इस टाइप से, और ये यानी कि ये जो आप लाइन देख रहे हैं ये लाइन इस लाइन को पूरा ढक ले, तो यहाँ पे हम रख लिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये सीधा लाइन जो है नब्बे पे आया है, मतलब कि ये नब्बे डिग्री का कोण बन गया है। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन है, प्रकार की सहायता से कोण के समद्विभाजन द्वारा पैंतालीस डिग्री के कोण की रचना कीजिए। तो इसमें आपको क्या करना है, प्रकार की यानी जो प्रकार हम लिए हुए हैं उस प्रकार की सहायता से आपको 45 डिग्री का एंगल बनाना है। तो वो आप कैसे बनाएंगे, वो बनाने के लिए आपको सबसे पहले 90 डिग्री का कोण बनाना होगा, क्योंकि देखिए 90 का आधा कितना होता है, 45 होता है। तो 90 का आधा बना के 90 डिग्री को समद्विभाजित करके आपको 45 का कोण बनाना है। तो चलिए हम इसे बनाते हैं, तभी आपको समझ में आएगा। तो सबसे पहले हम बनाएंगे 90 डिग्री का एंगल, मतलब 90 डिग्री का कोण। तो पहले आपको पैंतालीस डिग्री का कोण बनाए आप सीख लीजिए। ऐसे में आपको ये जो है आपको हर क्लास में काम आएगा, सेवन एट नाइन टेन आपको हर क्लास में काम आएगा, तो इसे आप ध्यान से सीखिए। देखिए सबसे पहले आपको एक रेखा खींचना है, उसके बाद आपको क्या करना है, नाइन्टी डिग्री का एंगल बनाना है। तो हम बनाते हैं नाइन्टी डिग्री का एंगल। तो जै, जैसे हम बनाए हैं क्वेश्चन नंबर नाइन में, वैसा ही आपको सेम टू सेम बनाना है। एक चाप खींचना है इधर से, फिर इस पॉइंट पे रख के एक चाप यहाँ खींचना है, फिर यहाँ पे रख के एक चाप यहाँ पे। इसको थोड़ा हम बढ़ा देते हैं, इसे थोड़ा ओके। तो क्या करना है, फिर यहाँ पे रखना है, यहाँ पे रख के ये बना लेना है। तो ये आपका बन गया नाइन्टी डिग्री का एंगल। तो इसे जो है हम मिला देते हैं, इसे हम डॉट में मिलाएंगे। देखिए ये मिला लिए हैं, ये हमारा कितना बना है, नाइन्टी डिग्री का एंगल बना। अब हमें इन्हीं में बनाना है फोर्टी फाइव डिग्री का। तो देखिए इसे समद्विभाजित करना है आपको, तभी आपका ये नब्बे डिग्री का बन गया। अब आपको बनाना है पैंतालीस का। तो आप क्या कीजिएगा, प्रकार को यहाँ पे रखिएगा और इसको यानी कि यहाँ से आपको एक चाप काटना है और फिर आपको प्रकार को इस बिंदु पे रखना है। ये आपको बेहद ध्यान में रखना है। तो यहाँ पर थोड़ा हिल गया है ये।
तो यहाँ पे रखना है एंड आपको इससे काटना है। सॉरी, यहाँ पे थोड़ा देखिए ये वाले पॉइंट इस पॉइंट को काट रहा है। अब हम इन दोनों को मिला देंगे। आपको याद रखना है कि 45 डिग्री कोण बनाने क्या करिए, एक यहाँ पे रखिएगा नोक को और दूसरा नोक यहाँ पे। अब इस बिंदु से इस बिंदु को आपको मिला देना है। चलिए हम इसे मिला लेते हैं, यहाँ से यहाँ तक। यहाँ पे थोड़ा, तो यहाँ पे जो आप लोगों को थोड़ा ध्यान से मिलाना है कि थोड़ा सा भी हिलना नहीं चाहिए, नहीं तो फिर गड़बड़ा जाएगा। तो यहाँ पे मिलाते हैं इसे। तो देखिए यानी कि इस पॉइंट से इस पॉइंट को मिलाना, आप लोगों को थोड़ा अच्छे से मिलाना है। यहाँ पे थोड़ा मिस्टेक लग रहा है। तो ये हमारा बन गया 45 डिग्री। ओके, ये वाला यानी ये वाला कोण 45 डिग्री और ये पूरा 90 डिग्री। तो मैं इसे माप के भी आप लोगों को दिखा देती हूँ। तो देखिए इसे हम मापेंगे कैसे, यानी कि ये वाला पॉइंट पे ये वाला पॉइंट को रखना है और तब देखेंगे हम 45 कहाँ पे आ रहा है। तो इस टाइप से हमें रख देना है। तो यहाँ पे हम रख दिए हैं। 45 कहाँ पे है, यहाँ देखिए, यहाँ पे आपका है 40 और यहाँ पे है 50। तो 40 और 50 उस 45 आएगा। तो यहाँ पे यानी कि ये वाला पॉइंट जो है आपका 45 है। तो यहाँ पे देखिए पूरा बराबर है, मतलब कि ये 45 डिग्री का एंगल बन गया है और ये पूरा 90 का है। तो आई होप कि आप लोगों को इस एक्सरसाइज में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आया होगा और आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ताकि मैं जब भी कोई न्यू वीडियो अपलोड करूँ तो सबसे पहले आपको उनका नोटिफिकेशन पहुँच सके। वीडियो देखने के लिए थैंक यू.